मित्रों, नमस्कार। आज मई दिवस के अवसर पर आपके समक्ष अपनी एक कविता नहीं मालूम से मालूम होने की कहानी का पाठ कर रही हूँ। नहीं मालूम कि छोटी छोटी कहानियाँ कैसे बयान कर देती है जीवन की बड़ी बड़ी सच्चाइयाँ। सच ही तो कहा था उसने कि उसे नहीं मालूम कि क्यों उसके अमन चैन की ज़िंदगी में टूट पड़ा था कहर, कि क्यों उसके और आसपास के कई गाँवों में लगा दिए गए पोस्टर, आदर्श हिंदू राष्ट्र का आदर्श हिंदू गाँव, कि राष्ट्रीय पक्षी मोर को मारकर कौन फेंक गया बीच रास्ते पर, कि क्यों उस मोर की हत्या के आरोप में जबरन बंद कर दिया गया हवालात में एक खास मज़हब के लोगों को, कि क्यों उनके घरों के बाहर शंख घड़ियाल झांझ बजाकर लगाए गए नारे, दी गई धमकियाँ घर छोड़कर जाने की। उसे नहीं मालूम कि एक चुनाव जीतने के लिए अपने ही गाँव के लोग क्यों बेदखल कर देते हैं अपने ही पड़ोसियों को, कि क्यों भूल जाते हैं सारे रिश्ते, नाते, प्यार, मोहब्बत। शबनम की तरह नूर को भी, जो कारखाने के बिजली विभाग में इलेक्ट्रीशियन था, नहीं मालूम था कि जिस कारखाने की हर बिगड़ी हुई मशीन उसके हाथ लगते ही लगती थी दौड़ने, कि जहाँ काम करते हुए खो दी थी उसने अपनी एक आँख, उसी कारखाने का उसका हेल्पर उसे चोर साबित करने के लिए टिफ़िन में डाल देगा एक बल्ब और सिक्योरिटी विभाग को देकर सूचना निकलवा देगा उसे नौकरी से। नूर की ही तरह बंता सिंह को भी नहीं मालूम था कि कारखाने के गार्ड की नौकरी करते हुए जिस चोर को थाने में पहुंचाकर महाप्रबंधक के कमरे में इनाम और तरक्की पाने की उम्मीद से पहुँचा था वह, वहाँ वही चोर उसी के साथ बैठा मुस्कुरा रहा होगा कि इनाम के बदले प्रबंधन में दखलंदाजी के आरोप में नौकरी से कर दिया जाएगा बाहर। बंता सिंह की तरह ही हेला और भेला भाइयों को भी नहीं मालूम था कि सूती के जिस कारखाने में धागों को जोड़ जोड़ कर अपनी मेहनत से जोड़ा था जो एक घर, खुद अनपढ़ पर जिसका बेटा सीखने लगा था कंप्यूटर, बच्चे के भी हाथ पीला करने की हो रही थी तैयारियाँ कि अचानक कारखाने की छटाई की लिस्ट में छप जाएगा उसका नाम, कि अंगुलियों से छीन लिए जाएँगे धागे, कि ये धागे उसकी बच्ची के हाथों में मेहंदी की जगह फांसी के फंदे की तरह लटक जाएँगे, कि बेटा जाएगा घर से भाग।
कि ईमानदार लोगों की सज़ा होती नहीं कभी ख़त्म, कि रोज़ होते रहते हैं वे स्थानांतरित, कि वर्षों चलते रहते हैं उनके मुकदमे, कि जुड़ती रहती है नई नई धाराएँ और पड़ती रहती है एक तारीख के बाद दूसरी तारीख। कंपनी के पुराने डायरेक्टर्स को भी नहीं मालूम था नई अर्थनीति के बारे में कि कारखाना बंद करके या पुराने कारखाने की जगह शहर से दूर नए कारखाने का प्रस्ताव लाकर लागत बढ़ाकर दिखाने से घर बैठे बैठे कारखाना शुरू होने से पहले ही हर डायरेक्टर को मिल सकते हैं करोड़ों रुपए। जैसे मुन्ना भैया को भी नहीं मालूम था कि कारोबार की ज़रूरतें कैसे घर के शुद्धतावादी मुखिया को कर सकती है मजबूर, कि कारोबारी बेटे, कि कारोबारी बेटे घर में अपने दोस्तों के साथ कर सकते हैं ड्रिंक्स। और मुन्ना भाई के प्रश्न को पिता घर में सबको अपने तरीके से जीने का अधिकार है बताकर आसानी से कर सकते हैं खारिज। पर गैर कारोबारी पढ़ने लिखने की राह चुनने वाले मुन्ना भाई की पसंदीदा मार्क्स, एंगल्स, लेनिन की तस्वीरें दीवारों से दी जाती है हटा, क्योंकि कारोबारी बेटे के कारोबारी दोस्तों को नहीं सुहाती वे तस्वीरें। जैसे मजदूरों को नहीं मालूम था कि धर्म परायण अनुशासन प्रिय मैनेजर सोमदेव, जो सिगड़ी, जो बीड़ी सिगरेट पीने के जुर्म में अब तक कई मजदूरों को दिखा चुका था बाहर का रास्ता, कैसे एक दिन के लिए जिस दिन आने वाला था चैन स्मोकर डायरेक्टर लाला झब्बरमल, भूल गया सारा अनुशासन और खुद अपने ही हाथों से सुलगा कर पेश कर दी सिगरेट। पर जैसे ज़रूरतें बदल देती हैं कानून, तोड़ देती हैं अनुशासन, जीवन के अनुभव भी दे देते हैं ज्ञान। और पांचवी औरत पहचान लेती है उस हत्यारे चेहरे को जो उसके पति की हत्या करके सती बनाकर उसे भी चाहते थे जलाना। पर पांचवी बार वैसा हो नहीं पाता जैसा होता आया था। इस बार फट पड़ती है उस औरत के क्रोध की अग्नि, पति की चिता से उठकर जलती हुई लकड़ियां मार देती है उन हत्यारों के मुंह पर। डर कर भागने लगते हैं वे, जैसे भागा था थानेदार जालिम सिंह का बड़ा साहब, जब सजी धजी अक्षत यौना कन्या को लेकर थाने के सामने होकर हाजिर, नंगी औरतें लगी थी ललकारने, बाहर आ, बता कितना जोर है तेरे डंडे और वर्दी में। घड़ी की सुइयां उल्टी दिशा में घूम रही थी। लिखा जा रहा था एक नया अध्याय, एक नया इतिहास। नमस्कार।